हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू व्लोग में सो गाईज आज हम काली माता मंदीर और साइंपाबा मंदीर जा रहे हैं सबसे पहले हम काली माता मंदीर जाएंगे और वो रहीनी में दिपाली चौक के सामने जिस्थित है और यह मंदिर बहुती Famous भी है और यहाँ पर लोग दूर दूर से दर्शन करने आते हैं जो भक्त यहाँ पर दर्शन करने आते हैं उनकी भी मनोकामना पूरी होती है गैस अभी हम अवंति का पोस लिखे हैं हमें काली मंदिर पोस में अभी 5 मिंट लगेंगे चलिए फिर हम आपको काली मंदिर में मिलते हैं गाईज हम मंदिर पोच चुके हैं चलिए मैं आपको मंदिर के दर्शन कराती हूं गाईज ये देली कितने सुन्दर लग रहे हैं भगवान यहापे यह देखिए यह आपके काली माञाता है यह वैसे काली मा करी मन्दिर है गाईज ये देखिए साहि बाबा वैसे अभी हम साहिआ बाबा मंदिर भी जाएंगे फिर मांपे मैं आपको और अच्छी से दर्शन कराओंघी चलिए फिर अब हम थोड़ा आगे चलते हैं ये देखिए गाइस पहले ये पूरा खुला हुआ था बट कोवेट 19 के चक्कन हुई अभी इनने पूरा कवर कर रखा है चलिए मैं आपको दूर से दर्शन कराती हूँ गाइस मैंने ये तेल की दो बोतल ली थी एक बुवा चड़ाएगी और दूसरी मैं चड़ाऊंगी और इस जोद को अखंड जोद कहते हैं चलिए गाइस हमने मंदिर के दर्शन कर लिए हैं और हम खुड़ा भार चलते हैं हाँ गाइस अब हम साही बाबा मंदिर जा रहे हैं और मम्मी और हमें महीं मिलेंगे मम्मी और पूज़ा बुवा कुछ काम से गए थे पहले हमसे पहले निकल गए और बुवा और मैं बाद में निकले गाइस हम साही बाब मंदिर पूज़ चुके हैं कि ममी को फोन कर रहा था ममी ने वहाँ से बोला कि हम निकल चुके हैं और हम यहां पूज़ भी चुके हैं और मम्मी अभी तक आई भी नहीं है यहां पर मम्मीं का वेट कर रहे हैं, यहां पर देखिये सेक्टर साथ में साहिवा मंदीर से। बगल वाली जो गली है वही पर ये एक बहुत सारी यहां पर शॉप हैं, यहां पर रेंट पर कपड़े मिलते हैं, अच्छे हैं, वैसे मैंने भी एक बार लिये थे, जब मेरा स्कूल में फंक्शन था, मैंने और मेरी फ्रेंड ने लिया था, अच्छा था बहुत, आप भी ट यह देखें हें जेल्री मिलती हैं में रैंट पे में अजआ के नियa के साथ अच्छे को, आप यह दीए पूदा वाला कवर नहीं था उनकी एक और शॉप है चलिए फिर हम चलते हैं गाइस देखिए यह अंकल की दूसरी शॉप यहां पर कवर देखते हैं देखिए कितना छोटा सा फून है आजर हमें चाहिए थे हमें मांद्न थे अब कवर नहीं मिल아 बड़ फिर भी शौस्वे अच्छी थी वहीं बहुत अच्छी प्रस्तार सेद्सेशिए थे बलत 먹어 मैं फूसरी शॉप में देख लेंगे वैसे अब तक मपी तक नहीं है आये हैं देखते हैं कब तक एंब चलिए फिर हम दुबारा ऐसे घूमते हैं कुछ और देखते हैं कुछ और पसंद आये तो यहां से गाइस यह देखिए मम्मी और बुगा आ चुकी है बहुत वेट कराया इन दोनों ने हम से चलिए हम मंदिर चलते हैं अंकल यह लो वाले फूल कितने क्या है तीस रुपेगा एक गाइस वैसे हैं आप पे कुछ अंदर नी लेके जाना फूल फूल तो फिर हमने सोचे चलो ऐसे चलते हैं घर ले जाते हैं समय ले जाएंगे हम यहां से फूल कर दो दो इंदर भाले जाते हैं त्रेडा है यह धागा यह दस रुपे का एक है और मैं इस में से ब्लैक वाला ले रही हूं एक अंकर एक ब्लैक वाला देतो मुझे गाइस यह देखे साही बाबा की मूर्ती यहां पर कितनी अच्छे अच्छी फोटोज हैं यह देखे सारे भगवान है यहां पर सब की मूर्ती हैं यह देखे साही बाबा की मूर्ती आधाय है देखेंए धाय कि इतनी अच्छी इच्छी मूर्ती हैं यहां पर गणैस जी की हमारे तक है मैं आखेंग है यहां थे दो गाइज यह मंदिर के अंदर ही छोटी से मार्केट लगती है यहाली शोप अभी बंद हो रही ही है गाइज यह देखिए यहां पर कितने अच्छी मूर्तिया माता जी की गाइज अब हम मंदिर से होके आ चुके हैं अब हम घर के ओर जाएंगे चली फिर चलते हैं गाइज वैसे तो हम घर जा रहे थे बट अब हम रास्ते में मौल पढ़ता हम उदद चलेंगे पहले चली पर हम मौल चलते हैं है जरी रेखिए दोनों आनी पा रहे थे चोटे चोटे जोटफे एक कि यह रोहँटी वैस्ट मेट्र इस्टेशन और हमें उनिटी वन रोहँटी मॉल में जाना यहां ऐन्हें और वह मॉल चली है फिरभा अंदर चलते हैं छोंदिदे गल्ट कइंदर एंट्रि करते कर दो कर दो कर दो आज न दो आज यहाले एरिंग्स देखो कितने अच्छे लग रहे मुझे दिया वाले आजा मुझे दिया आज मुझे दिया सुट के साथ जाए यह बीक्या प्रेटी लग रहे यह सही आज तुस्यमक करे ले कर दो कर दो कर दो गाइज यहां पे भी गर्स के ही कपड़े हैं गाइज यह देखें यह यूनिटी वन रोईनी मॉल है और यह रोईनी वेस्ट के साथ में हैं यहां पे आपको कुछ स्टॉल मिलेंगी भार पे भी और यहां से आपको एंट्री गेट यहां पे है गाइज मैं इस मॉल में घूम के आ चुकी हैं और एक बार आप भी जरूर आएं यह बहुत अच्छा मॉल है अब हम गेट नमबर टू से ही एक्जिट होंगे चलिए गाइज अब हम घर चलते हैं अब हम रोईणी वेस्ट में आएं और हमें विश्राम चोग जाना है गाइज हम घूम के आ चुके हैं बहुत ज़्यादा ठक भी गया आज यह देखो चिंकी तो अभी तक गोदी से नीचे ही नहीं उतर रही अब उतरी है बहुत मुश्किल से वो भी उसको नीद आने लग गई थी वैसे सब ठक चुके हैं सो गाइस आपको मेरे ये व्लोग कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले